हेलो हाय नमस्ते welcome back to my channel again और आप सभी का बहुत बहुत हार्दिक स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल पे psycho_sutra पर। और आज हम आपके लिए लाए हैं Non-cooperation Movement का एक बहुत ही बढ़िया और बहुत ही डिटेल्ड लेक्चर। तो विदाउट एनी फर्दर डिले चलिए करते हैं इसे स्टार्ट। ठीक है, सो Non-cooperation Movement हुआ क्यों था? Non-cooperation मतलब असहयोग, ठीक है, असहयोग आंदोलन। सो, पहला टू अपोज रॉलत एक्ट को अपोज करने के लिए, उसको हटाने के लिए, उसको अपोज करने के लिए, to undo the injustice done at Jallianwala Bagh, जो जलियांवाला बाग पे जो भी हुआ था, इन सब के बारे में अभी पढ़ेंगे। ठीक है, मेन मैं रीजंस बता रही हूँ। उसके इनजस्टिस जो हुआ था उसको अंडू करने के लिए, और जो खिलाफत मूवमेंट हुआ था, खिलाफत वाला, वो खिलाफत जो थे टर्की के दो हिस्से हो गए थे, उसमें ज़्यादा मुस्लिम्स और खिलाफत से, ठीक है, वो भी पढ़ेंगे अंदर डिटेल में। इसको सपोर्ट करने के लिए इस मूवमेंट को, और स्वराज को अटेन करने के लिए, ठीक है, अटेंड करने के लिए, क्योंकि सबको स्वराज चाहिए था। तो ये सारे Non-cooperation Movement के क्यों हो रहा था, ये सब उसके रीजन है। मेन रीजंस क्या है, ठीक है, मतलब ये मूवमेंट रुका क्यों, ये सब तो इसी कारण थे होने के, पर इसके रुकने के कारण क्या थे, रीजंस क्या था, वायलेंस हो गया था, चौरी चौरा कांड हो गया था, ठीक है, चौरी चौरा जो हुआ, जो कि हुआ था फाइव फैब को 1922, ठीक है। उन्होंने Non-cooperation Movement रोक दिया क्योंकि एक बहुत ही बुरा इंसिडेंट हो गया था। 22 पुलिस ऑफिसर और 22 police stations, 22 police officers and 22 police stations को जला दिया गया था, फायर कर दिया गया था। सो, इतना सारा वायलेंस देखी गांधी जी ने कि फाइनली डिसीजन लिया कि हम ये चौरी चौरा मूवमेंट पे, चौरी चौरा जो कांड हुआ है इसकी वजह से हमको Non-cooperation रोकना पड़ेगा, तो उनको रोकना पड़ा था, ठीक है। अब देखते हैं आगे ऑब्जेक्टिव्स देख लेते हैं। Surrendered all titles and resign from the nominated seat in local bodies, refuse to attend the government and semi government function. अच्छा, ये Non-cooperation में हुआ क्या क्या था उसकी बात कर रहे हैं, ठीक है, कि Non-cooperation असहयोग किन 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 चीज़ों में क्या क्या चल रहा था। हमारे जितने भी लीडर्स थे इंडिया के और जितने भी लोग थे और जितने भी लीडर्स थे वो लोग कर क्या रहे थे, ठीक है, इस असहयोग आंदोलन को बढ़ाने के लिए, ठीक है। वो क्या कर रहे थे, उन्होंने सारे, सारे टाइटल्स, नॉमिनेटेड सीट जितने भी थे ना गवर्नमेंट में, जितने भी अपने हमारे जो इंडियंस थे लीडर, उन सबने टाइटल्स हटा दिया, रिज़ाइन कर दिया और सरेंडर कर, सरेंडर कर दिया खुद को, ठीक है। जितने भी गवर्नमेंट और सेमी गवर्नमेंट फंक्शन होते थे वहाँ पे वो लोग जाना बंद कर गए, जितने भी कोर्ट्स थे कोर्ट्स में जाना बंद कर गए, जितनी भी अथॉरिटी, जितनी भी अथॉरिटी गवर्नमेंट से कंट्रोल होती थी वहाँ पे सब बॉयकॉट कर दिया। बच्चे स्कूल नहीं जाते थे, कॉलेज नहीं जाते थे, boycott school and colleges aided और कंट्रोल बाय द गवर्नमेंट। और ब्रिटिश जितने भी कोर्ट थे सबने सबको बॉयकॉट कर दिया, रिफ्यूज टू सर्व इधर इन द मिलिट्री कलर और क्लास labour class engagement. कहीं भी काम करने से मना कर दिया, ना मिलिट्री में हमारे लोग जाने जाते थे, ना क्लरिकल वर्क करते थे और ना लेबर क्लास में जाते थे, ठीक है। सारे सबका बहिष्कार किया। Boycott the election to be held for the council as the suggested, suggested by the Reforms Act of 1919, 1919 में जो रिफॉर्म एक्ट हुआ था और जहाँ जो कि उसमें सजेस्टेड हुआ था, जो भी इलेक्शन होने वाला था ना उस टाइम काउंसिल के लिए, उसका भी बहिष्कार कर दिया, हम इलेक्शन भी नहीं करेंगे, ठीक है, उसमें भी सहयोग नहीं देंगे। और जितने भी फॉरेन गुड्स थे, जितने भी, जितने भी चीज़ें बनती थी, बोले हम कुछ ना पहनेंगे इनका, ना खाएँगे, ना कुछ भी नहीं करेंगे, ठीक है। जितने भी मैन्युफैक्चरिंग होता था वो कुछ कोई खरीदना बंद कर दिया इन लोगों ने, जिसकी वजह से उनकी इकोनॉमी को भी बहुत ज़्यादा इफेक्ट पड़ा था विद इन टू ईयर्स। और ऑब्जेक्टिव्स देखते हैं। Establishment of national education institutions. अब उन्होंने कहा कि, अ, खुद का नेशनल जो एजुकेशन इंस्टीट्यूट है उसको हम इस्टेब्लिश हुआ, इस्टेब्लिशमेंट करो उसका। और अब कोर्ट्स, उनके कोर्ट्स को बॉयकॉट कर दिया तो खुद के न्याय पंचायत, पंचायत बनाओ, ठीक है, केस कहाँ लेटे जाएँगे। Popularisation of swadeshi with charkha and yarn spinning. अब जितने भी फॉरेन गुड्स थे उनका तो बॉयकॉट कर दिया, जितनी विदेशी चीज़ें थी उनका तो बहिष्कार कर दिया। विदेशी चीज़ों का बहिष्कार करने के बाद स्वदेशी मूवमेंट जो था उसका प्रचार हुआ, प्रचार प्रसार हुआ। और चरखा और इसको स्पिन करो, चरखा बनाओ, खाकी पहनो, ठीक है, ऐसे खुद कपड़े बनाओ, कपड़े पहनो, खाकी, चरखा, इन सब का ज़्यादा प्रचलन चलने लगा, ठीक है। Promotion of the harmony between the Hindus and the Muslims, एक अच्छी हारमोनी, पीस और हैप्पी, अ, रिलेशनशिप था बिटवीन हिंदूज एंड, अ, मुस्लिम्स में, इसको और प्रमोशन मिला, ठीक है, प्रमोट किया harmony between the Hindus and the Muslims. Removal of untouchability, ये बहुत अच्छा पॉइंट है कि जितने भी, अ, हरिजन्स थे उनको ये बोला कि भाई तुम तो भगवान के इंसान हो, तुम्हारे साथ कोई कैसे भेदभाव कर सकता है, तुम तो हरि के जन हो, कृष्ण भगवान है ना, उनके भेजे हुए हो, तो तुम तो हरिजन्स हो, तुम अनटचेबल्स नहीं हो, तुमको छूने से पाप नहीं लगेगा, बल्कि तुमको हम छुएँगे, तुम्हारी हम सेवा करेंगे तो हमको पुण्य मिलेगा। तो ये अच्छी अच्छी चीज़-, चीज़ें सिखाई और लोगों को, अ, एजुकेट किया, ठीक है। Steps for the emancipation of, emancipation of woman, ठीक है, वुमन का ये बहुत ही सहयोग किया, वुमन एम्पावरमेंट किया, ठीक है। सो ये कुछ पॉइंट्स हैं Non-cooperation को लेके। अब थोड़ी बुकिश भाषा में भी हम देख लेते हैं। Non-cooperation movement unsuccessful attempt in the 1920 1922 organise by the Mohandas Karamchand Gandhi ji के ने अब ऑर्गेनाइज किया था ये 1920 1922 में, to induce the India, to induce the British government of India to grant self government और द स्वराज टू इंडिया। ये क्यों किया गया था? टू इंड्यूस मतलब ब्रिटिश गवर्नमेंट को ख़त्म करने के लिए और खुद का इंडिया का सेल्फ गवर्नमेंट और स्वराज और इंडिपेंडेंस पाने के लिए, ठीक है। It was the Gandhi's first organise act for a large scale civil disobedience satyagraha, which also called satyagraha.
The movement arose from the widespread outcry in the India over the massacres of at Amritsar in the April 1919 when the British-led troops killed several hundreds Indians. That anger was later compounded by the indignation at the government alleged failure to take ad- advocate actions for those responsible, notably Reginald Edward Harry Dever, ठीक है, Dyer, who had commanded the troops involved the massacres. Gandhi strengthened the movement by supporting non-violent terms and, contem- and uh, contemporary Muslims campaign, campaign against the dismemberment of the Ottoman Empire after the World War One. अब देखिए इसमें क्या चल रहा था कि जितने भी ब्रिटिश लोग जो भी दुस्साहस, जो भी अत्याचार कर रहे थे, जैसे कि अमृतसर में जो हुआ था, जो मैस्कर हुआ था, बहुत सारे इंडियंस को मार दिया गया था। और इन सब का बदला लेने के लिए गांधी जी ने ये ऑर्गेनाइज कुछ पहली बार एक्ट बनाया था, Non-cooperation, बट ये नॉन वायलेंस पे था, ठीक है, बेस था कि वायलेंस नहीं करेंगे। और इन्होंने वो उसका भी साथ दिया, मुस्लिम कैंपेन का भी साथ किया कि जो कि हो रहा था against the dismemberment of Ottoman Empire, ठीक है, after World War One. Causes देख लेते हैं, कॉजेज़ ऑफ हुआ क्यों था, कैसे हुआ था, रीजंस क्या कॉजेज़ थे उसके, causes of non-cooperation movement. पहला है disillusion at the end of the war. Disillusion था, ठीक है, वॉर के एंड में किसी को पता नहीं था कि क्या सही है क्या गलत है, ठीक है, क्या सही है क्या गलत है। There were some Indians who did not want to cooperate with the government during the war, but the Gandhi ji thought it, uh, it improper to take advantage of the uh, position of the rulers. With the outbreak of World War One, India came to involve in the war as a part of British Empire. The British government India's wealth, money and power, manpower for its interest. About 1.2 nations Indians, nation Indian so- soldiers fought on the behalf of British in the war, war fronts, and many of them sacrificed their life. They also donated their 6 crores and, uh, 21 lakh pound as war subscription. So Indians expected in that in return of this value of service, the British government would grant autonomy to them at the end of the war, but they were really disillusioned. This disaffection was one of the cause of non-cooperation movement by Gandhi. अब देखिए गांधी जी ने क्या, क्या क्यों ये सब किया, सबसे पहले हमने कुछ कॉजेज देखे ही थे, लेकिन ये मेन कॉजेज है कि एंड ऑफ वार में इनको क्या लगा था गांधी जी की इनका जो वर्ल्ड वॉर वन चल रहा है, ठीक है, उसमें हमने डोनेट भी किया है, इनको मदद भी की है सिक्स, सिक्स करोड़ और ट्वेंटी वन लैक्स का, और हमारे कितने सारे सोल्जर्स गए हैं, और one point two nation Indian soldiers war में गए और मरे। तो हमारे इतने आदमी, हमने इतने आदमियों ने हमारे इनकी हेल्प की, लड़ाई लड़ी, हमने डोनेट किया, तो बदले में, बदले में हमको भी तो मिलना चाहिए ना कुछ, हमें भी वो मिलना चाहिए। लेकिन डिसइल्यूजन से ब्रिटिश ने ध्यान नहीं दिया, वो डिसइल्यूजन में थे, है ना। और ये, ये जो इतना गंदा जो डिसफेक्शन था वो फ्रस्ट्रेशन में बदल गया कि ऐसे कैसे हमारे आदमियों ने इतनी जान दी है, हम डोनेशन दे रहे हैं, हमारे साथ फिर भी ये ज़्यादती कर रहे हैं, है ना। सेकेंड रीज़न था, सेकेंड कॉज था home rule movement. Home rule movement क्या है? India's, Indians were disappointed to see the British government adopting repressive measures. In response to it, Tilak and Besant started Home Rule Movement. The Lucknow Pact had brought the Congress and the Muslim League close together. The return of the extremist to the Congress in 1916 gave the Congress a military character. The Home Rule prepared the ground for the non-cooperation movement. अब देखिए होम रूल मूवमेंट क्या था, ये किसने स्टार्ट किया था? तिलक एंड बेसेंट ने स्टार्ट किया था, क्योंकि जो ब्रिटिश थे वो इंडिया बहुत ही डिसअपॉइंट हो चुका था कि ब्रिटिश गवर्नमेंट जो है ये रिप्रेसिव मेजर्स क्यों कर रही है, मतलब हमको रिप्रेस कर रही है, ये मेजर क्यों अडॉप्ट कर रही है, हमको रिप्रेस क्यों कर रही है, हम तो उनका साथ सहयोग कर रही है, जो बोलते हैं हम करते हैं। तो ये होम रूल मूवमेंट तिलक और बेसेंट ने स्टार्ट किया, जो कि the Lucknow Pact had brought the Congress and Muslim League close together. जो लखनऊ पैक्ट हुआ था उसमें जो मुस्लिम लीग थी और जो कांग्रेस पार्टी थी दोनों क्लोज आए थे उस बीच। और the return of the extremist to the Congress in 1916 gave the Congress a military character. जब एक्सट्रीमिस्ट लोग, अच्छा एक्सट्रीमिस्ट क्या होते हैं और मॉडरेट्स क्या होते हैं, मॉडरेट्स एंड एक्सट्रीमिस्ट पे बहुत ही जल्द लेक्चर आएगा, आप उसको प्लीज़ अच्छे से देख लीजिएगा, please I am requesting because वो बहुत इंपॉर्टेंट है और उससे आपको बहुत क्लियरिटी और बहुत समझ में आएगा, ठीक है। तो the return to the extremist to the Congress, इसमें क्या हुआ था, जो मॉडरेट्स होते हैं उनका थोड़ा सा बता देती हूँ। जो मॉडरेट्स होते हैं वो विरोध भी करेंगे तो वो ऐसा, वो ये चाहेंगे कि law and law rules regulation के अंदर रह के, लॉ एंड ऑर्डर के अंदर रह के हम, अ, प्रोटेस्ट करें। लेकिन जो एक्सट्रीमिस्ट होते हैं वो उनको, उनका ये मानना होता है, जो एक्सट्रीमिस्ट लोग होते हैं उनका ये मानना होता है कि शांति से तो ये मान, माने नहीं, ना मानने वाले, तो अब हम क्रांति करेंगे, ठीक है। तो सीधा सा ये डिफरेंस है दोनों में। To the Congress in 1916, जब ये हुआ, जब एक्सट्रीमिस्ट कांग्रेस से जुड़े तो उनको एक मिलिट्री कैरेक्टर मिला, ठीक है। And the home rule movement prepare the ground for the, ये जो होम रूल मूवमेंट है यही प्रिपेयर, इसी से प्रिपेयर हुआ उसका बेस, उसका ग्राउंड, किसका, Non-cooperation Movement का। थर्ड देखते हैं, economic distress caused by the economic distress. सही बात है, वर्ल्ड वॉर में इतना ज़्यादा लॉस हुआ था, इकोनॉमिक लॉस तो होगा ही, ठीक है, इकोनॉमिक क्राइसिस तो आएगा ही।
The war brought about great economic distress to the Indians. At the end of the war, the economic condition took a turn of the worse. Price shot, price shot up, price of the cloth, cloth, sugar, etc. began to soar. Foreign goods began to be imported. Both the peasants and the workers suffered due to the impact of war. The price of the agriculture product, products did not increase. The workers being employed had to give in a half starvation, have to live in a starve half starvation. उनको आधा भूखा ही सोना पड़ता था। जो भी वर्कर्स थे, जो एग्रीकल्चर के प्रोडक्ट के प्राइस थे वो बढ़े नहीं, बाकी सबके बढ़ गए, ठीक है। जो मेन जो क्लोथ है, शुगर है, खाना पीना, ये सबके बढ़ गए। और जो फॉरेन कुछ थे, जो बाहर विदेशी सामान थे, वो इम्पोर्ट होने लग गए, ठीक है। मतलब यहाँ से बन के जाते थे, ठीक है, कम कॉस्ट में वहाँ ज़्यादा बेचते थे। तो ये सब तो स्ट्रेटजी है फॉरेन, मतलब फॉरेन लोगों की थी। The workers being unemployed and had to stay in half starvation, उनको अनएम्प्लॉयमेंट का सामना करना पड़ा और भूखे सोना पड़ा। According to the Louis Fischer, not only political leaders but also the soldiers and the and even the peasants claim compensation for the shedding Indian blood. सिर्फ पॉलिटिकल लीडर्स ही नहीं, ठीक है, लुइस फिशर ने ये बताया है, ये बोला है, ये बोला था कि इसे पॉलिटिकल लीडर्स ने जो लड़ रहे हैं, जो लीडर हैं, जो पावर में हैं, वही लोग नहीं, छोटे लोग जैसे कि पीजेंट्स हो गए या सोल्जर्स हो गए, सिपाही हो गए, इन सबने भी कंपनसेशन मांगा है। इन, इन लोगों का भी खून बहा है, ठीक है। हम इतनी मेहनत कर रहे हैं तो हमको एक्सचेंज में मिलना चाहिए ना उतना ही। सो इन लोगों ने भी खूब बोला, खूब कंपनसेशन किया फॉर शेडिंग इंडियन ब्लड। गुस्सा तो देखिए सब में भर ही रहा था, और जब वॉल्केनो भरेगा, जब माउंटेन, माउंटेन में लावा भरेगा तो वॉल्केनो तो जैसी कंडीशन तो आएगी, एक, एक दिन तो उगलेगा ही वो। फोर्थ है Khilafat movement. The treatment, the treatment meted out the British government to the Caliph of Turkey disturbed the Indian Muslim as, as he was seen as their religious head. As a result, they started the Khilafat movement under the leadership of Ali brothers, Maulana Azad, Hasrat Mohani and et cetera. Ali brothers देखिए कौन थे, अली ब्रदर्स के नाम याद कर लीजिए, इसमें लिखा नहीं है शायद। अ, मोहम्मद अली एंड शौकत अली, ठीक है, ये दो ब्रदर्स थे, अली, अली ब्रदर्स। सो मोहम्मद अली, शौकत अली, मौलाना आज़ाद और हसरत मोहानी और बहुत सारे लोग थे। इन्होंने खिलाफत मूवमेंट स्टार्ट किया क्योंकि, अ, वर्ल्ड वॉर के बाद कुछ डिस्टर्बेंस हो गया था और टर्की के टुकड़े हो गए थे, लाइक आधा इसमें है, आधा कोई और ले जा रहा है, आधा पार्ट तो पूरा बट गया था, जिसमें खलीफ ज़्यादा थे, मतलब इसलिए उसको ये प्रोटेस्ट करने के लिए खिलाफत मूवमेंट स्टार्ट हुआ। और किसकी लीडरशिप के अंदर में हुआ, Ali brother, Shaukat Ali and Mohammad Ali, Maulana Azad, Hasrat Mohani और, और लोग। और गांधी जी ने ये बहुत अपॉर्चुनिटी देखी कि ये हिंदू मुस्लिम को एक करने का बहुत अच्छा तरीका है, मैं साथ दे देता हूँ, मेरा भी परचम लहरा हुआ है, मतलब मैं फेमस हूँ, मैं अगर उसमें जाऊँगा और इनको इतना प्रोटेस्ट हो रहा है इनको मानना ही पड़ेगा, तो उसमें एक मेरा भी नाम आ जाएगा कि अच्छा गांधी जी ने भी सपोर्ट किया है, वो भी हमें सपोर्ट करते हैं और इससे गांधी जी ने बहुत अच्छा अपॉर्चुनिटी ली, उनको ऐसा लगा। उन्होंने देखा कि बहुत अच्छी अपॉर्चुनिटी है to achieve the desired Hindu Muslim को यूनाइट करने के लिए, ठीक है। To Gandhi ji saw this as a opportunity to achieve the much desired Hindu Hindu Muslim unity and made efforts to make the common cause with the Khilafat leaders. He was elected he is a president of All India Khilafat Conference in 1919 and advised the Khilafat Committee to adopt a policy of non-cooperation with the British government. ठीक है, 1919 में ऑल इंडिया खिलाफत जो कॉन्फ्रेंस हुआ था उसके प्रेसिडेंट बने गांधी जी और उन्होंने बोला कि आप भी Non-cooperation Movement में जुड़ जाइए। The Khilafat leaders agreed, उन्होंने एग्री कर लिया, ठीक है, ठीक है। एंड कैंपेन, हाँ, उन्होंने फिर ये सब चलाया और खिलाफत मूवमेंट का लास्ट कॉज क्या हुआ, वो भी एक कॉज बना Non-cooperation Movement में। तो देखिए धीरे धीरे करके इनका एंड कंक्लूजन और कॉज क्या निकल रहा है कि ये सब ऐसे ऐसे हो रहा है, अब हम क्या करेंगे, हम Non-cooperation Movement स्टार्ट करेंगे। सब यहीं पे आके रुक रहे हैं, ठीक है। तो ये सारे छोटे छोटे कॉजेस मिला के Non-cooperation Movement को कंट्रीब्यूट किए हैं ये करने में, ठीक है। इतने सारे रीजंस। रॉलेट एक्ट देखते हैं क्या है। The Rowlatt Act of 1919 authorized the British government to arrest and imprison any person without trial and convict him in a court. The authority, the authorities could arrest the Indian without a warrant and could conduct in his trial, trial in seclusion. Also, the act implied several restrictions on movement of individual and suspension of the right of habeas corpus. This was seen as a major breach of trust by the Indians who were expecting the British to deliver on their promise of providing self-government. Gandhiji appealed to the victory to withhold his consent, consent of the act, but his plea fell on deaf ears. अब देखिए रॉलेट एक्ट क्या था, 1990 में हुआ था और ये अथॉराइज करवाया था कि ब्रिटिश गवर्नमेंट है वो लाइक अरेस्ट और इम्प्रिजन ना मतलब कर सकती है without any trial and convict him in a court, ठीक है। ऐसा था ब्रिटिश गवर्नमेंट ने कहा था। वो लोग जो अथॉरिटीज़ थी, जितने भी अथॉरिटीज़ थी वो इंडियन को बिना वारंट और किसी के भी मतलब ट्रायल कर सकती थी और अरेस्ट कर सकती थी, ठीक है। ये सब जो हो रहा था तो एक्सचेंज में ये लोग ब्रिटिश जो भी कर रहे थे। अब देखिए ब्रिटिश जो भी प्रॉमिस करते थे वो कभी सच तो हुआ नहीं, निभाया तो उन लोगों ने है नहीं कुछ, ठीक है। सो गांधी जी ने अपील की विक्ट्री के लिए कि भाई हमको सेल्फ गवर्नमेंट चाहिए, इसके बदले कैसे भी करके उन्होंने अपील की फॉर the victory जीतने के लिए, लेकिन कौन सुनने वाला है? But his plea fell on the deaf ear, वो तो, वो तो बहरे थे, सुन ही नहीं रहे थे वो तो। सिक्स्थ है Jallianwala tragedy. Jallianwala Bagh massacre and the subsequent British reaction to the, uh, to it was the watershed event in the Indian, Indian freedom struggle. It led the huge, uh, furor, uh, furor all over the country and hardened the Congress resolve to attain self government. Jallianwala Bagh जो मैस्केयर हुआ जिसमें बहुत सारे इंडियंस को मार दिया गया था और बहुत ही बुरी तरह ब्रूटली, आपको पता ही है जलियांवाला बाग में क्या क्या हुआ था। सो यही सारे रीजंस हैं, इतने सारे लाइक गुस्सा बढ़ता गया बढ़ता गया, फ्रस्ट्रेशन होता गया और आग लगती गई और नहीं मान रहे थे वो अपना प्रॉमिस, ना प्रॉमिस पूरा कर रहे थे ना ऊपर से जाती और कर रहे थे। तो बोला कि अब हम असहयोग करेंगे, हम आपका इतना सहयोग करते आ रहे हैं, अब हम सहयोग नहीं करेंगे, अब हम स्टार्ट करेंगे। और गांधी जी ने क्या स्टार्ट किया? Non-cooperation Movement, ठीक है। रिजल्ट्स क्या हुए लास्ट में Non-cooperation Movement के और इम्पोर्टेंस क्या है इसका, ठीक है। Since the Swaraj was not achieved within a year, जब एक साल में, अ, स्वराज का जो मतलब जो सेल्फ गवर्नमेंट और, अ, इंडिया को जो फ्रीडम दिलवाना था वो नहीं अचीव हुआ। The Gandhi ji has assured the movement was apparently a failure. Failure होगा जब अटेंड ही नहीं हुआ, जो चाहते था, जो मकसद था, जो नहीं हुआ साल में, तो फेलियर ही माना जाएगा। However the significance और importance of non cooperation can not be denied. The non cooperation movement led by the Gandhi was such a mass movement. ये बहुत, ये एक मास मूवमेंट था और इसको हम वेस्ट मूवमेंट नहीं कर स-, वेस्ट मूवमेंट नहीं कह सकते, कोई वेस्ट आंदोलन नहीं था, इम्पैक्ट तो पड़ा ही है ना ब्रिटिशर्स पे, भले ही फेल हो गया। The non cooperation movement led by the Gandhi ji such as the mass movement which had never been seen before and after the great rebellion of 1857 में जो रिवॉल्ट हुआ था उसके बाद और उसके पहले नहीं देखा गया है ऐसा कोई मास रिवॉल्ट जो कि गांधी जी ने किया था, जो कि था non cooperation movement. India for the first time saw a leader who had ability to face fight face to face, ठीक है। According to the, uh, Marjorie Sykes, Gandhi had a gift of fight, ठीक है। अकॉर्डिंग टू मार्जोरी स्काइज ने क्या कहा है गांधी जी को, उन्होंने बताया कि गांधी जी जो है वो उनके पास गिफ्ट ऑफ फाइट है, लाइक किसी में इतनी एबिलिटी नहीं होती कि, अम, अपने दुश्मन से लाइक फाइट करे फेस टू फेस, ठीक है। तो उनको ये ऐसे टाइटल और ये बोला गया है। So according to Marjorie Sykes ने क्या कहा है कि गांधी जी के पास एक गिफ्ट है फाइट का। According to Marjorie Sykes, Gandhi ji had a gift of fight. Importance and immediate and immediate good results. Indian mills owners earn a good profit due to the program of boycott. The import of sugar from the England decreased considerably.
The import of sugar from the England decrease decrease considerably. The import of the British cotton good decrease from rupees 6.7 crores to the rupees 2.8 crores within a period of six months. Likewise, the import of iron decreased. Iron का पचास परसेंट से डिक्रीज़ हुआ था, लेकिन जो मिल ओनर थे उनको बहुत प्रॉफिट हुआ था बॉयकाट करने से इस प्रोग्राम को। और जो ब्रिटिश कॉटन गुड है वो भी डिक्रीज़ हुआ था, ठीक है, इम्पोर्ट लाइक जितने भी ये आंकड़े दिख रखे हैं सिक्स पॉइंट सेवन करोड़ और टू पॉइंट एट करोड़, उसमें डिक्रीज़ हुआ था और इंडियन मिल्स को प्रॉफिट हुआ था, तो अच्छी बात है। पॉलिटिकल इंपॉर्टेंस देखा तो popularity of Congress movement, Congress का बढ़ा था और मासेस में जागरूकता आई थी, अवेयरनेस आई थी। और the non cooperation movement certainly demonstrate that the Indian National Congress commanded the support and sympathy of the vast section of Indian people. और ये भी लोगों को पता चला था कि ये जो Non-cooperation Movement से ये डेमोन्स्ट्रेट हुआ कि जो इंडियन नेशनल कांग्रेस है, जो I N C है, वो हमको सपोर्ट कर रही है, हम कॉमन पीपल को सपोर्ट कर रही है और हमारे प्रति सिंपैथी है, ठीक है, सिंपैथी और करना, करना है, मतलब करके ही रहना, डू और डाई वाला है, ठीक है। ये भी तैयार है हमारे लिए और हमको भी तैयार होना चाहिए किसी भी मूवमेंट के लिए और स्वराज को अटेंड करने के लिए। The spread of the movement was the national wide, पूरे दुनिया में फैला था, खुद के कंट्री में नहीं पूरे दुनिया में बोलबाला हुआ था इसका। It may be true that some area were more active than others, but there were few that showed no sign of activity at all. अच्छा, ऐसा है कि पूरे नेशन में बहुत ही ज़्यादा फैल रहा है और हल्ला मचा हुआ है कि ऐसा कोई मूवमेंट चल रहा है और ऐसे ऐसे इम्पैक्ट हुआ है, ऐसे ऐसे जो भी हुआ है, लेकिन कई एरिया थे उनको होता है ना कि क्लास में कोई बच्चे होते हैं, कितना भी कुछ भी करा लो वो वहीं के वहीं बैठे हैं मस्त अपना, उनको डांटो लड़ो पीटो उनको फ़र्क नहीं पड़ता। तो वैसे ही कुछ लोग थे जिनके ऊपर फ़र्क नहीं पड़ा, तो अब हर जगह होते हैं, क्या करें। थर्ड है participation of Muslims. Participation of Muslim in the movement and the maintenance of communal harmony was also great achievement. Muslim participation gave the movement a mass character, ठीक है, हाँ, मुस्लिम्स जो थे ज़्यादा थे तो वो उन्होंने बहुत अच्छा पार्टिसिपेशन किया और बहुत ही कम्युनल हार्मनी, हारमोनी मतलब एक पीस मेंटेन किया जो कि बहुत अच्छा है हिंदू मुस्लिम रिलेशन के लिए, ठीक है। अब तो पता ही है, अब तो क्या ही हो गया है, ठीक है। सो फोर्थ है सक्सेस इन सेवरल केसेस। कहाँ का सक्सेस मिली है? According to R C Majumdar, the non cooperation movement was an acid test for the people. The movement was successful in a several cases. People became conscious about the political rights, ठीक है। इन्होंने कहा है अकॉर्डिंग टू आर सी Majumdar ने कहा है कि जो Non-cooperation Movement है वो लाइक एसिड है, ठीक है। एसिड टेस्ट हुआ है पीपल के ऊपर कि भाई क्या क्या सक्सेस हुआ है कि पीपल कॉन्शियस तो हुए हैं, पीपल अवेयर हुए हैं हमारे पॉलिटिकल राइट के लिए कि अच्छा हमारे पास ये सब पॉलिटिकल राइट है, एजुकेट हुए हैं, नॉलेजेबल हुए हैं, ठीक है, अवेयर हुए हैं। People lost their trust in British administration, उनको जब बताया गया, पढ़ाया गया, दिखाया गया और जनवाया गया, मनवाया गया कि भाई देखिए और जानिए कि ब्रिटिश एडमिनिस्ट्रेशन हमारे साथ क्या कर रही है, तो वो उनका इंडियन गवर्नमेंट में, इंडियन लीडर्स में बढ़ा ट्रस्ट और ब्रिटिश एडमिनिस्ट्रेशन में लॉस ट्रस्ट घटा। They become the confident of self reliance, ठीक है, आत्मशक्ति, आत्मनिर्भर, ठीक है, सेल्फ कॉन्फिडेंस उनका बढ़ा, सेल्फ रिलायंस बढ़ा, कॉन्फिडेंस हुआ, सेल्फ कॉन्फिडेंस बढ़ा। The government fail to create a fear in mind, you know, so the government fail to create fear in their mind, ठीक है, जो कि अच्छी बात है कि डरो मत ब्रिटिश से, ठीक है, हम साथ हैं और होता है ना यूनिटी is strength, साथ रहेंगे तो सब कुछ हो जाएगा। लेकिन इतने अच्छे मूवमेंट का, इतने अच्छे इम्पैक्ट का कॉज क्या हुआ कि वो फेल हो गया, ठीक है। देखते हैं क्या क्या कॉजेज थे उसके फेलियर के। Fall of Khalif, the Khalif question was solve by the Kemal Pasha in Turkey, leading to the fall of Khalif. So the Muslims lost their energy for the movement after that. जो खिलाफत मूवमेंट का जो क्वेश्चन था वो कमल पाशा जी जो थे टर्की में, उन्होंने उसका आंसर कर दिया और लाइक अलग ही सॉल्व कर दिया, leading to the fall of Khalif. So जो भी मुस्लिम्स थे वो उन्होंने अपनी एनर्जी ही लॉस कर दी, ठीक है। तो अब उनका, अब होता है ना, हम जिस मूवमेंट से जुड़े हैं और किसी और मूवमेंट में गए हैं तो पीछे वाले का ही अगर कुछ लाइक हिलने लग जाए बेस, तो आगे जो बढ़े हैं तो पीछे जो देखेंगे अपना कहाँ से हम आए हैं, किस रास्ते से आए हैं, वो ही डगमगा रहा है, उसका ही कुछ वो नहीं है, तो एनर्जी तो होगी ना कि पता नहीं हम कहाँ चलते जा रहे हैं। एनर्जी उनकी लॉस हो गई, उनका खुद का ही जो खिलाफ थे, जो खलीफ थे, खिलाफत मूवमेंट था, उसमें ये सब हो गया था। सो उनके आगे वाले मूवमेंट में एनर्जी लॉस हो गई थी। एम सेकेंड है impact of boycott on student. The prolonged boycott of school and colleges dampened the zeal of guardian of the student. Rabindranath Tagore could not support the program of boycott of the school and colleges. जो रविंद्रनाथ टैगोर है उन्होंने भी वो नहीं ज़्यादा समय, ज़्यादा समय, ज़्यादा समय तक सपोर्ट कर पाए ऑफ the programme of जो स्कूल कॉलेजेस का बहिष्कार हुआ था। और जो पेरेंट्स थे वो सोच रहे थे कि कब तक आखिर स्कूल बंद रहेगा, कब तक, ऐसे तो होता है ना लाइक पढ़ाई पर इफेक्ट पड़ रहा है, कब तक आखिर बंद रहेगा, क्योंकि विद इन अ ईयर भी कुछ नहीं हुआ था। तो ये सीधा सीधा कॉज, सीधा सीधा रीज़न है इसके फेल होने का, ठीक है। Disapproval of the use of satyagraha by the Congress. Congress ने मना कर दिया कि हम सत्याग्रह का को डिसअप्रूव करते हैं, उसका हम यूज़ करेंगे ही नहीं।
ठीक है, the use of satyagraha was not like of the many Congress leaders. According to the C R Das, the country was not prepare for the satyagraha. Satyamurthy Jayakar were against the decision or starting the uh, starting the movement without sufficient preparation. Rabindranath Tagore entered in the same way, acted in the same way. He wrote Gandhi, I know you teaching, I know you teaching like the fight against the evil by the help of good. Such fight is for heroes, right, and not for the men led by the impulse of the movement. ये जो फाइट है गांधी जी को रविंद्रनाथ टैगोर ने क्या लिखा कि मुझे पता है कि आप जो पढ़ा रहे हैं वो लाइक बुराई के ऊपर जीत वाली चीज़ आप पढ़ा रहे हैं, कैसे कैसे हमको, और जो कि अच्छा है, हेल्प ऑफ गुड है, बट ये जो फाइट्स है ये ये हीरोज़ के लिए है, नॉर्मल पीपल के लिए नहीं है। ये कितना सफ़र करेंगे, इतने से तो लोग हैं उसमें भी सफ़र कर रहे हैं, कहीं कुछ लाठी चार्ज करा देते हैं या कहीं कुछ और कुछ करवा देते हैं, अलग अलग मूवमेंट, आखिर कब तक ऐसा चलता रहेगा, ठीक है। So disapproval of the use of satyagraha by Congress. Fourth है failure of programme of the boycott. The programme of boycott did not succeed. बहिष्कार वाला जो जिन भी बहुत सारी चीज़ों को हमने बहिष्कार कर रहे थे ये सब भी नहीं चला, बहुत ज़्यादा तक हम लोग नहीं कर पाए। The Marwari community, the Marwari society of Calcutta imported British good breaking the promises of given given in nineteen twenty. ना जो 1921 में जो प्रॉमिस दिया गया था कि हम इंपोर्ट कुछ नहीं करेंगे, जो भी ब्रिटिशर्स का या गुड ना गुड्स मतलब ना सामान खरीदेंगे, ना किसी का कुछ करेंगे, ना खरीदेंगे, ना खाएंगे, बट विदाउट the permission जो मारवाड़ी सोसाइटी थी उन लोगों ने ब्रिटिश के गुड्स को इंपोर्ट कर दिया बिना बताए, बिना किसी प्रॉमिस के, ठीक है, प्रॉमिस को तोड़ के इन 1921। फिफ्थ है repressive measures taken by the government. The government took repressive measures to crush the movement. जो खुद की गवर्नमेंट थी वही रिप्रेस करने लग गई मेजर्स को ताकि ये मूवमेंट बंद हो जाए, बहुत हो गया। But the non cooperation movement was not, देखिए, not altogether a failure, it gave a new completion to the people urge for freedom. भले ये उस टाइम बंद हो गया, लेकिन ये ऑल टुगेदर कहीं ना कहीं you know add on किया पीपल्स के अर्ज में, पीपल को इवोक करने के लिए कि भाई हाँ हमको फ्रीडम चाहिए, इतना आगे हम पहुंच चुके हैं, इतना सब कुछ हम कर, कर सके हैं। और उनको नीड समझ में आ गई कि इंडिपेंडेंस, स्वतंत्रता, आज़ादी कितनी ज़रूरी है। कंक्लूज़न देख लेते हैं एट लास्ट। कंक्लूज़न क्या निकला, जो ये Non-cooperation Movement जो स्टार्ट हुआ था ये अनप्रेसिडेंटेड एंथुजियाम्स, एंथुजियाज्म के साथ चालू हुआ था, ठीक है, ये बुक हुआ था। डॉक्टर ताराचंद क्या कहते हैं कि जो Non-cooperation Movement है ये पहला मूवमेंट है हिस्ट्री में ऑफ वर्ल्ड जो विदाउट वेपन, ठीक है, जो विदाउट वेपन, अ, यूज़ हुआ था, लाइक नॉन, नॉन वायलेंस, ठीक है, क्योंकि जो भी मूवमेंट, जो भी वॉर होगा वो उसमें वेपन तो यूज़ होगा ही, लेकिन इसमें वेपन यूज़ ही नहीं होते हुए थे, ठीक है, इसमें कुछ यूज़ नहीं हुआ था। According to the Doctor Tarachand, non-cooperation movement was the first movement without weapons in the history of the world. It gives a new complexion to the people's urge for freedom. People को ये नया अर्ज मिला कि हाँ हमको फ्रीडम की ज़रूरत है, हमको फ्रीडम चाहिए, तो एड ऑन तो हुआ है। फेलियर भी, फेलियर तो हुआ ही है इस मूवमेंट का, बट, uh, पूरा, पूरे से फेलियर नहीं हुआ है, ठीक है, क्योंकि पीपल में अवेयरनेस आया। और I think, ओ देखिए इसमें लिखा भी है, the it mark the beginning of a new phase in the history of India's freedom movement. पहली बार और ये मार्क्ड है कि इंडियन फ्रीडम मूवमेंट का जो पीपल्स के अंदर जो अर्ज था, ठीक है, नीड था, it gives a new completion to the people's urge for freedom, कि सबसे पहले कहाँ बिगनिंग हुआ, इसको फेज मिला Non-cooperation Movement से ही इन द हिस्ट्री फेज इनको मूवमेंट मिला। It mark the beginning, beginning mark की है for a new phase in the history for the India's freedom movement. तो Non-cooperation Movement के बारे में इतना था। I hope आपको समझ में आया होगा। अब थोड़े चलिए एड ऑन्स भी पढ़ लेते हैं। अगर हम इसमें एड ऑन्स पढ़ने जाएं, चलिए government act of nineteen fif-, nineteen thirty five क्या था, थोड़ा सा देख लेते हैं। Government of India act promised some form of the representative government. Election in the 1937 and election held on the basis of restricted franchise, ठीक है, restricted franchises. Now 8 of the 11th provinces had the Congress prime minister, ठीक है, अ, 11 में से 8 लोग, ठीक है, 8 जने जो प्रोविंसेस थे वो, अ, कांग्रेस के प्राइम मिनिस्टर थे। In September 1939, 2 years after the Congress minister assumed office, the Second World War broke out. In protest, the Congress ministers resigned, the, resigned in October 1933, 1939. Series of individual satyagraha हुआ, ठीक है, अ, 1940 से 1941 तक। In March 1940, the Muslim League passed a resolution demanding the measure of autonomy of, uh, the Muslim majority areas of the subcontinent. Cripps Mission of 1942 क्या था? In the spring of the 1942, Churchill was persuaded to send one of the ministers, Sir Stafford Cripps, to India to try and force a compromise with the Gandhiji and the Congress. The Congress insisted that if it was to help the British defend of India from the Axis power, then, then the Viceroy, Viceroy had first up to appoint an Indian as a defense member of his execution council.
ठीक है। क्रिप्स मिशन ऑफ 1942 क्या था कि जो चर्चिल ने अपने मिनिस्टर को सेंड किया, जो कि सर स्टैनफोर्ड क्रिप्स आए इंडिया में और गांधी जी और कांग्रेस को कहा कि आप प्लीज़ हमको लाइक आप थोड़ा कॉम्प्रोमाइज़ कीजिए, आप प्लीज़ अब अभी कोई मूवमेंट मत कीजिए, मत, मत कीजिएगा क्योंकि वहाँ पे वर्ल्ड वॉर चल रहा है, हम वहीं वहाँ पे बिजी हैं, आप यहाँ कोई अपना इंडिया में अलग से मूवमेंट स्टार्ट मत कीजिएगा, ठीक है। थोड़ा कॉम्प्रोमाइज़ कीजिए, थोड़ा हमारे साथ कंपनसेशन कीजिए, नेगोशिएट कीजिए। पर कांग्रेस ने ये कहा कि देखिए अगर हम अगर आप चाहते हैं कि हम आपको हेल्प करें तो आपको एक्सिस पावर से हमको डिफेंड करना पड़ेगा और लाइक और जो वाइसराय है उसको कोई किसी इंडियन को डिफेंस मैंने डिफेंस में मेंबर बनाना पड़ेगा ऑफ your एग्जीक्यूटिव काउंसिल। तो ये उनकी कुछ शर्त थी, ठीक है। अब देखते हैं वाइट सॉल्ट मार्च के बारे में, चलिए पढ़ लेते हैं थोड़ा सा, ये थोड़ी थोड़ी चीज़ें हैं, इंपॉर्टेंट है, सोचा इसी में मैं ऐड कर दूँ, ठीक है। Why salt march is notable three reasons. First, Mahatma Gandhi to world attention. March was widely covered by the European and American press. Second, it was the first national activity in which women participated in a large number. The socialist activist Kamla Devi Chattopadhyay was one of the numerous women who courted arrest by breaking the salt and liquor laws. ठीक है। Third, it was the salt march which forced upon the British the realization that the, uh, Raj would not last forever. ठीक है। इरविन गांधी पैक्ट देख लेते हैं क्या था। Gandhi ji was release from the jail in January 1939, 1931 में गांधी जी रिलीज हो गए थे। सिविल डिसोबीडियंस मूवमेंट हुआ, कॉल्ड ऑफ हो गया था। ऑल प्रिजनर रिलीज, सारे प्रिजनर्स निकल गए थे। Salt manufacture allowed, you know along the coast. और Gandhi ji agree to participate in the second round table congress, ठीक है। वो एग्री हो गया कि ठीक है अब मैं सेकंड राउंड टेबल कॉन्फ्रेंस में बैठूँगा, ठीक है। सेकंड राउंड टेबल कॉन्फ्रेंस में क्या होता, a second round table conference was held in London in the later part of 1931. Gandhi ji represented the Congress, ठीक है। However, his claim that is the that his party represented all the India came under the challenges of three parties: the Muslim League, which claims to stand for the uh, interest of Muslim minority, from the princes who claimed the Congress had no stake in their territories, and the minority from the and the and from the brilliant lawyer and thinker B R Ambedkar, who argued that the Gandhiji and the Congress did not really represent the lowest caste. Okay, subsidiary alliance, चलिए सब्सिडरी अलायंस पे तो मैं एक अलग से ही वीडियो बनाने वाली हूँ, आप स्क्रीनशॉट ले सकते हैं, वरना मैं एक सेपरेट लेक्चर इस पे बनाने ही वाली हूँ, ठीक है। और देख लेते, अच्छा ये देखिए नाइनटीन एटीन से फिफ्टी सेवन का जो रिवॉल्ट हुआ था, इसके ऊपर भी मैं बनाने वाली हूँ वीडियो, ठीक है। सो ये उसका मैप है, territories cities under the British control in 1857। देखिए अवध, बिहार, बंगाल, उड़ीसा, बनारस, बेरार, सूरत, ये कुछ इंपॉर्टेंट सिटीज़ है। देखिए टेरिटरीज है पंजाब, सिंध, लखनऊ, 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 अवध, पटना, बिहार, बंगाल, चित्तागोंग, कलकत्ता, ढाका, Masulipatnam, Orissa, fort of Saint David, Madras, Allahabad, Berar, Surat, Bombay, है ना। नेक्स्ट देखते हैं, मेन सेंटर्स हैं ये of the revolt of fifteen eighteen fifty seven. Satyagraha, अच्छा अर्ली सत्याग्रह है एक्सपेरिमेंट इन इंडिया, ये देख लेते हैं छोटे छोटे पॉइंट्स से। इन 1917 में क्या होता है, चंपारण, चंपारण सत्याग्रह हुआ था बिहार में, ठीक है, जो कि इंडिगो कल्टीवेशन के अगेंस्ट था। 1918 में अहमदाबाद टेक्सटाइल वाला जो हुआ था डिस्प्यूट हुआ था, made labour dispute of Gujarat, demanding better working condition of the textile mill workers. 1918 में खेड़ा सत्याग्रह हुआ था, ये गुजरात में हुआ था। इसका क्या डिमांड था, resubmission of taxes from the state following the failure of their harvest. 1920 और 1922 के बीच में देखिए हमारा Non-cooperation हुआ। फिर देखिए सबसे पहले चंपारण सत्याग्रह बिहार हुआ, फिर अहमदाबाद टेक्सटाइल वाला हुआ, फिर खेड़ा सत्याग्रह वाला गुजरात हुआ, फिर 1920 और 1922 तक Non-cooperation Movement हुआ, उसके बाद फिर रौलट सत्याग्रह हुआ, ठीक है। उसके बीच में देख, देखते हैं Non-cooperation Movement के अंदर, जिसके अभी कॉज पढ़े थे ना ऊपर, रौलट सत्याग्रह हुआ मार्च में, मार्च अप्रैल में 1919 में, which is the during the great war of 1914 and 18, the British had तो had instituted censorship of the press and permitted detention without trial on the recommendation of a committee chaired by the Sir Sidney Rowlatt. These tough measures were continued. In response, Gandhiji called the countrywide campaign against the Rowlatt Act. ठीक है, तो जलियांवाला बाग देख ही सकते हैं क्या होता है जलियांवाला बाग में। Hundred of four hundred, four hundred, uh, peoples were killed in what is known as Jallianwala Bagh, ठीक है, मैसेकर नाइनटीन, नाइनटीन नाइनटीन में हुआ था 13 अप्रैल को, ठीक है। ओपन फायर कर दिया था एक ऑन द नेशनल मीटिंग, ठीक है। वाई Non-cooperation Movement, अब इतने सारे रीजन थे तो Non-cooperation तो होगा ही। Indian who wish the colony colonialism to end were asked to stop attending the schools, college, law courts and not pay taxes. If non-cooperation was effectively carried out, said Gandhiji, India would win Swaraj within a year. ठीक है, खिलाफत मूवमेंट पढ़ ही लिया, ठीक है, स्क्रीनशॉट ले सकते हैं आप, छोटे छोटे की पॉइंट्स हैं, ठीक।
Explain the developments of national Indian national movement between 1940 and 1947। अच्छा, इसके में भी देखिए, ये भी इसके लिए भी एक मैं सेपरेट लेक्चर लाने वाली हूँ इंडियन नेशनल मूवमेंट का, ठीक है। सिविल डिसोबीडिएंट मूवमेंट, देखिए सिविल डिसोबीडिएंट मूवमेंट थोड़ा सा पढ़ लेते हैं, ठीक है। उसके बाद क्या है, explain the ideas expressed by the Gandhi ji in his address at the time of the opening of Banaras Hindu University. Okay, and Gandhi ji was a social reformer as, as he was a politician. Okay, so ये सब का आप स्क्रीनशॉट ले सकते हैं आराम से। ये कुछ क्वेश्चंस आए हुए हैं प्रीवियस ईयर में, इसलिए मैं आपको थोड़ा थोड़ा बता रही हूँ। फ़िलहाल सिविल डिसोबीडियंस को पढ़ते हैं और इस लेक्चर की को समाप्त करते हैं, ठीक है। इस लेक्चर को समाप्त करेंगे। When was the civil disobedience movement launched and what were its reason? Mahatma Gandhi started his civil disobedience movement in 1930 में स्टार्ट हुआ था because of the following reasons. Arrival of Simon Commission, ठीक है, साइमन कमीशन क्या था? In in eight, in 1928 the Simon Commission visited India under the leadership of Sir John Simon के अंडर में साइमन कमीशन जो थे वो उन्होंने विजिट किया था इंडिया। 1928 में वो इंडिया आए थे और and the all members of commission were English में, सारे इंग्लिश में थे और no member of from the India was included in this commission, ठीक है। नेहरू रिपोर्ट क्या थी? In August 1928 Nehru committed, Nehru committee submitted his report highlighting the demands of Indian British government refused to accept his report. Feeling depressed, Gandhiji started the civil dis-, civil disobedience movement. ठीक है, नेहरू कमेटी ने एक रिपोर्ट बनाई जिसमें हाईलाइट किया कि देखिए इंडियन ब्रिटिश गवर्नमेंट की ये डिमांड है और लेकिन जो गवर्नमेंट थी उन्होंने वो कर दिया, एक्सेप्ट नहीं किया, रिफ्यूज़ कर दिया कि हम नहीं मानेंगे इस रिपोर्ट को। और फीलिंग डिप्रेस्ड गांधी जी ने क्या किया, सिविल डिसोबीडियंस मूवमेंट ने स्टार्ट किया, ठीक है। Atrocities, atrocities on revolutionaries. The British government had hanged Bhagat Singh, Rajguru and Sukhdev till death. It generated discontentment among the Indians. Atrocities जितने भी थे वो रिवोल्यूशन पे आ गए थे, वो क्रांति पे आ गए थे, क्योंकि जो ब्रिटिश गवर्नमेंट ने भगत सिंह को फांसी पे लटका दिया था, राजगुरु को फांसी पे लगा दिया था और सुखदेव को भी फांसी पे लटका दिया था। और उनकी तब तक डेथ, मतलब जब तक उनको लटकाया, लटकाया था सामने सामने, जब तक उनकी डेथ सामने हो नहीं जाती, जब तक वो मिला के तड़प के मर नहीं जाती, ये सब देखने के बाद एक डिसकंटेंटमेंट you know generate हुआ इंडियंस के अमोंग और उनको ये लाइक अंदर से फ्रस्ट्रेशन और गुस्सा आया और उन्होंने सिविल डिसोबीडिएंट मूवमेंट को साथ दिया, ठीक है? स्टार्ट हुआ। Impact on the Bardoli movement Bardoli movement क्या था? Peasant Satyagraha was organise at Bardoli under the leadership of Sardar Vallabh Bhai Patel के अंदर एक पीजेंट सत्याग्रह स्टार्ट हुआ था बरदोली में। The success of this peasant peasant had emboldened Gandhi ji to start civil civil disobedience movement ठीक है? टैक्स ऑन सॉल्ट ये भी एक मेजर रीज़न है for every Indian household salt was indispensable ठीक है? क्योंकि सॉल्ट के बिना आप कैसे काम करोगे, ठीक है? Yet people forbidden forbidden from the making salt even for the domestic use सारे बन रहे थे और पता ही है किसके पास जा रहे होंगे, ठीक है? और हर इंडियन के घर में नमक की ज़रूरत तो होती ही है, ठीक है? वो तो लाइक मेन चीज़ है। लेकिन फिर भी वो उतना बना नहीं पा रहे थे या उतना वो ले नहीं पा रहे थे जितना कि वो डोमेस्टिक यूज़ अपने घर में यूज़ कर सकते। Compelling them to buy it from the shops at the high price ठीक है? और उनको जो वो निकाल नहीं पा रहे थे, बना नहीं पा रहे थे अपने घर के यूज़ के लिए और उनको दुकान से ख़रीदना पड़ता था, बाज़ार से ख़रीदना पड़ता था, जो कि बहुत ही महँगा था। ठीक है? So this is all about non-cooperation असहयोग आंदोलन। ठीक है? I hope आपको ये लेक्चर पसंद आया हो और अगर आपको मेरे लेक्चर्स पसंद आ रहे हैं so please do like comment और share and if you are watching this till now अगर आप अभी तक यहाँ पे बने हुए हैं, अभी तक मेरा वीडियो देख रहे हैं so thank you so much wish you all the best to all of you and see you in the next lecture. Bye.